अब हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज बी। अभी एक्सरसाइज बी किससे रिलेटेड है? उससे रिलेटेड है जिसमें हम कंपैरिजन करेंगे मोर देन टू थिंग्स के बारे में, ठीक है? एक दो चीज़ से ज़्यादा चीज़ के बारे में हम कंपैरिजन करें तो हम लास्ट में क्या ऐड करते हैं? ई एस टी, और उसके आगे आर्टिकल दी भी आता है, राइट? और हमने जो एक्सरसाइज ए देखी उसमें हमने क्या देखा था? कंपैरिजन सिर्फ दो चीज़ के बारे में थी, right? Chair, bed, Yamini brother, man, boy, फिर रैबिट एंड कैट। दो चीज़ के बारे में ही कंपैरिजन थी, तो हमने जितने भी आंसर्स लिखे उसमें देखो हमने पीछे ई आर ऐड किया है, राइट? और अब हम जो एक्सरसाइज सॉल्व करने वाले हैं उसमें क्या है, हम कंपैरिजन करेंगे मोर देन टू थिंग्स के बारे में, तो इसीलिए हमें पीछे क्या ऐड करना होगा? ई एस टी, राइट? तो ई एस टी, हम ऐड करेंगे, लेकिन उसमें क्या होता है, जहाँ जहाँ पे भी ई एस टी हम ऐड करेंगे तो वहाँ पे हमें आर्टिकल दी मिलेगा, ठीक है? We always use the article the before them. जिस जो भी वर्ड्स, जैसे कि यहाँ पे था Raman is taller than Naseem, Raman is taller than Naseem and George is the tallest, right? तो देखो इसमें दी आया। तो ये आपके लिए एक ट्रिक भी है, जहाँ जहाँ पे भी हमें ई एस टी वाले एडजेक्टिव्स ऐड करने होंगे तो वहाँ पे एडजेक्टिव से पहले आर्टिकल द होगा, ठीक है? तो हमें वो पता चल जाएगा कि आर्टिकल द आंसर में कहाँ पे आएगा। हम अब सॉल्व करेंगे exercise B. Choose suitable adjectives from the ones given and complete the following sentences. जो हमें, जो ऑलरेडी यहाँ पे आंसर्स दिए गए उसमें से हमें एडजेक्टिव्स चूज करके जो सूटेबल है वो हमें फिल करने हैं, ठीक है? Yesterday was the day dash day of this winter. अभी विंटर में तो ठंड ही लगती है, राइट? तो इसमें से डीप, पहले तो इसके आपको मीनिंग पता होना चाहिए। डीप यानी बहुत ही अंदर, लॉन्ग यानी लंबा, कोल्ड यानी ठंडा, क्लेवर यानी चतुर, शॉर्ट यानी छोटा एंड फास्ट यानी एकदम झड़पी, ठीक है? तो ये सारे हमने मीनिंग देख लिया। तो अभी विंटर में क्या होती है, ठंड लगती है, तो क्या आएगा answer? Coldest, right? Yesterday was the coldest day of this winter. तो यहाँ पे आएगा Coldest. Don't swim in the dash part of pool. अब देखो, आप स्विम कर रहे हो पूल के अंदर तो कहाँ पे आपको नहीं जाने चाहिए। आप छोटे बच्चे हो तो बहुत ही अंदर तक स्विम करने नहीं जाना चाहिए, यानी कि डीप पार्ट में, राइट? तो आंसर आएगा deep, deepest. Don't swim in the deepest part of the pool, क्योंकि आप छोटे बच्चे हैं, right? The dash boy will win the quiz. ठीक है, अभी आप बताओ कौन सा बॉय जीत सकता है क्विज जो क्लेवर हो, राइट? तो यहाँ पे आएगा the cleverest boy will win the quiz. तो आंसर क्या आएगा? क्लेवरेस्ट। यहाँ पे देखो, क्लेवर का मतलब होता है चतुर और क्लेवरेस्ट यानी सबसे ज्यादा चतुर, ठीक है। The dash girl won the race. अभी रेस में क्या होता है, हमें सबसे ज्यादा झड़पी कर झड़प रखनी पड़ती है, तो the fastest आएगा, राइट? तो आंसर क्या आएगा? The fastest girl won the race, right? Pick up the dash pencil from the bunch. तो सोचो अभी इसमें क्या आएगा, लॉन्गेस्ट या शॉर्टेस्ट? कैसी पेंसिल हमें लेनी चाहिए जो हमें जल्दी खत्म करनी है पहले, इसीलिए आंसर आएगा shortest. Pick up the shortest pencil from the bunch. Shortest pencil from the bunch. I took the dash jump. Jump कैसा लगा है? बहुत ही लंबा, यानी कि सिक्स, यहाँ पे longest. I took the longest jump. पता चला आपको ये? वेरी गुड। तो आज आपको होमवर्क में क्या करना है, जो मैंने ऑलरेडी, अ, जो एक्सप्लेन किया है लेसन, वो ध्यान से एक, एक दो बार फिर से देखना है, ठीक है। और ये exercise A and exercise B, ये दोनों आपको होमवर्क करना है, ठीक है। Have a nice day.